मेरे प्रिय मित्रों, नमस्कार। फ्रेंड्स, आज के मुख्य विषय के अंतर्गत मैं COP28 में भारत का अब तक का जो स्टैंड रहा है उस पर बातें करने जा रहा हूं। COP28 में भारत, आप सब बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि भारत का प्रतिनिधित्व शुरू में दो दिनों के लिए हमारे प्रधानमंत्री जी ने किया था। अब तो हमारे जो पर्यावरण और क्लाइमेट चेंजेस में जो मिनिस्टर हैं वो वहां हैं। लगातार ये सम्मेलन 12 दिसंबर तक चलता रहेगा। एक बात जो मैं यहाँ विशेष रूप से आपसे पहले करना चाहूंगा वो ये कि दोस्तों, जो सिविल सर्विस परीक्षा की तैयारी होती है, जब ढेर सारी बातें आपको जानने, सुनने और पढ़ने को मिलती हैं, सूचनाओं की जब बम्बार्डिंग आपके सामने हो रही होती है, तब आपके दिमाग में दो चीजें बहुत साफ तौर पर होनी चाहिए। पहला, अपने दिमाग को बोझ से बचाना होगा और दूसरा, अपने दिमाग को उलझाने से भी बचाना होगा। देखिए, सीधी सी बात है, बोझ से बचाने का मतलब है कि ढेर सारे आप इंफॉर्मेशन लेते चले जा रहे हैं और जब ढेर सारे इंफॉर्मेशन लेंगे तो दिमाग उलझ ही जाएगा। यानी कि बहुत थोड़ी सी बातें आपको मालूम हो जो बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ ही जो बातें मालूम हो उसमें क्लियरिटी बहुत अधिक हो, तभी जाकर के सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की सही तरीके से तैयारी हो पाती है। इसी को ध्यान में रख करके यहाँ फिर से मैं COP28 के बारे में ही बात कर रहा हूं, लेकिन यह बात भारत के संदर्भ में कर रहा हूं। पहले जो मैंने बात की थी वह इस रूप में की थी कि COP28 के सामने वर्तमान में कौन-कौन सी चुनौतियां मौजूद हैं। तो आइए अब हम भारत की स्थिति को देखते हैं और भारत की स्थिति की जो मैं यहाँ चर्चा कर रहा हूं वो प्रधानमंत्री के संदर्भ में कर रहा हूं। ये भारत के लिए बहुत सम्मान की बात है कि इसके उद्घाटन में हमारे प्रधानमंत्री जी ने भाषण दिया। ये बहुत बड़े सम्मान की बात होती है। तो उन्होंने जो बातें रखी हैं हमें उन्हें जानना ही चाहिए। देखिए, अगर हमारे प्रधानमंत्री जी विश्व मंच पर जाकर के कोई बात कह रहे हैं तो सीधी सी बात हो गई कि वे बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं, चाहे वो आंकड़े बता रहे हों, चाहे वो योजनाओं के बारे में बता रहे हों, चाहे राष्ट्र की नीतियों के बारे में बता रहे हों, तो तो सबसे महत्वपूर्ण बातें हो गई ना। और जब मुख्य परीक्षा में कोई इससे संबंधित प्रश्न आता है तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि प्रधानमंत्री जी ने जिन बातों को हाईलाइट किया है, जिन तथ्यों का ब्यौरा दिया है, वो हमारे आंसर में शामिल हों ही हों। तो बस इसी को आधार बना करके मैं कुछ बातें आपके सामने रख रहा हूं और मैंने अपनी बातों को कुछ भागों में विभाजित किया है। नंबर वन, हमारे प्रधानमंत्री जी ने दुनिया के सामने क्लाइमेट चेंजेस को लेकर के भारत की जो उपलब्धियां रही हैं, जो भारत की स्थिति है, उनकी चर्चा की। तो उनमें से कौन सी बातें सबसे महत्वपूर्ण थीं? देखिए, पहली बात उन्होंने कहा कि हमारी जो आबादी है वो दुनिया की लगभग 17% है, 17%, जबकि हम जो कार्बन उत्सर्जित कर रहे हैं वो 4% से भी कम है, 4% से भी कम है। सोच करके देखिए, आबादी 17% और हमारा कार्बन उत्सर्जन 4% से भी कम। अगर हम चाइना को ले लें, हालांकि प्रधानमंत्री जी ने इसकी चर्चा नहीं की है, लेकिन अगर आप आंकड़े देखें तो हमारी आबादी और चाइना की आबादी लगभग लगभग बराबर है, लेकिन चाइना का जो कार्बन उत्सर्जन है वो हमसे डेढ़ गुने से भी थोड़ा ज्यादा है, डेढ़ गुने से भी ज्यादा है।
और अमेरिका जो आबादी में हमसे एक चौथाई है और उसका कार्बन उत्सर्जन हमसे चार गुने से भी ज्यादा है। तो इसका मतलब है कि भारत कार्बन उत्सर्जित बहुत कम कर रहा है यदि आप जनसंख्या के अनुपात में उसे देखने की कोशिश करें तो। दूसरी बात जो प्रधानमंत्री जी ने कही, ये उपलब्धि की बात है, और वो ये है कि कार्बन उत्सर्जन की तीव्रता को हमने कम करने का जो लक्ष्य तय किया था 11 साल पहले हासिल कर लिया है। ये बहुत बड़ी बात है, यानी कि हम अपने टारगेट से भी आगे चल रहे हैं। ये दो बातें सबसे इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स रही हैं। सेकेंड पॉइंट कि भारत ने अपनी कौन सी मांगे रखी या बातें रखी या प्रस्ताव प्रस्तुत किया, हम इसे देखते हैं। इसके बारे में मैंने अपने इससे पहले के लेक्चर में जिन चुनौतियों की बात की थी उसकी बात को हमारे प्रधानमंत्री जी ने फिर से दोहराया। ग्लोबल साउथ की बात, यानी कि ये जो धनी राष्ट्र हैं, जो विकसित राष्ट्र हैं, इसे कह सकते हैं आप औद्योगिकृत राष्ट्र हैं, ये पर्यावरण को प्रदूषित करने में सबसे बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं। इसीलिए इनको चाहिए कि जो ग्लोबल साउथ यानी कि जो गरीब देश हैं, जो अविकसित राष्ट्र हैं, जो विकासशील के प्रोसेस से गुजर रहे हैं, उन्हें धन उपलब्ध कराएं ताकि वे भी अपने पर्यावरण की रक्षा कर सकें। ये मांग उन्होंने साफ तौर पर की। दूसरी मांग जो मुझे लगता है कि उस पर ध्यान दिया जाना चाहिए, उन्होंने कहा कि जो बड़े-बड़े बैंक हैं वो विकास के कार्यों के लिए कर्ज देते हैं, इंडस्ट्री के लिए कर्ज देंगे, डेवलपमेंट के लिए कर्ज देंगे, तो उन्हें चाहिए कि वो पर्यावरण के रक्षा संरक्षण के लिए भी कर्ज दें। जलवायु परिवर्तन को कैसे रोका जाए, अगर इसके लिए भी कोई ऋण मांग रहा है तो इन्हें उपलब्ध कराना चाहिए। बैंकों को चाहिए कि वे इसके लिए भी ऋण दें। तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही गई है। फिर उन्होंने बाकायदे प्रस्ताव दिया कि भारत सन 2028 में COP 33 को अपने यहां आयोजित करने का प्रस्ताव रखता है। COP 33 ये भी शो कर रहा है कि हम इसके प्रति कितने संवेदनशील हैं। एक बात और जो बहुत महत्वपूर्ण प्रधानमंत्री जी ने कही है दोस्तों, वो है कार्बन क्रेडिट प्रोग्राम को लेकर। कार्बन क्रेडिट प्रोग्राम, यानी कि उन्होंने कहा है कि ये जो कार्बन क्रेडिट प्रोग्राम है अब इसे वैश्विक स्तर पर लागू किया जाना चाहिए। उन्होंने प्रस्ताव दिया है कि आप इस पर विचार कीजिए और देखिए आप कैसा कर पाते हैं। ये ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम भी आपको मिलेगा, ये कार्बन क्रेडिट प्रोग्राम भी आपको पढ़ने को मिलेगा। ग्रीन का मतलब वही होता है जैसे कि स्वच्छ ऊर्जा, कार्बन क्रेडिट का मतलब वही है कि कार्बन को कैसे आप नियंत्रित कर सकें, और कार्बन का संबंध सीधे कार्बन डाइऑक्साइड से ही है। तो दोनों कहीं ना कहीं मिलते जुलते से ही हैं। दोस्तों, ये जो ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम है या कह लीजिए कि कार्बन क्रेडिट प्रोग्राम है, बेसिकली ये है क्या? इससे पहले जो सम्मेलन हुआ था ग्लासगो में, उसमें प्रधानमंत्री जी ने बकायदे जीवन शैली का एक दृष्टिकोण रखा था, मिशन लाइफ, और बाद में फिर पिछले साल उसे लॉन्च भी किया गया। मिशन लाइफ कहने का मतलब है कि हमारी जीवन शैली ही इस तरीके की होनी चाहिए जो पर्यावरण के अनुकूल हो, यानी कि हम इस तरह का जीवन जिए कि हम पर्यावरण को नहीं के बराबर क्षति पहुंचाएं। जब तक हम अपनी लाइफ स्टाइल को नहीं बदलेंगे तब तक पर्यावरण को हम नुकसान पहुंचाते रहेंगे। तो उसको लेकर के भारत ने बहुत सारे पॉइंट्स दिए हैं, लगभग सत्तर बहत्तर उसके पॉइंट्स दिए हैं कि हमारी जीवन शैली इस तरीके की होनी चाहिए। हम सिंगल यूज प्लास्टिक उपयोग में लाएं, हम रिन्यूअल चीजों पर हम ऐसी चीजों को लाएं जिनका फिर से हम अपने जीवन में उपयोग करें। इस तरह की ढेर सारी बातें उनमें बताई गई हैं। तो ये जो कार्बन क्रेडिट प्रोग्राम है ये बेसिकली इस जीवन शैली का ही एक हिस्सा है, उन्होंने जो बात कही। और उन्होंने कहा कि अगर हम पर्यावरण के अनुकूल बना लेते हैं तो हर साल दो अरब टन कार्बन उत्सर्जन को कम किया जा सकता है। दो अरब टन जो अपने आप में बहुत ज्यादा है। तो देखिए ये कार्बन क्रेडिट प्रोग्राम क्या है, इसे सिंपल तरीके से समझ लीजिए और आप इसे विस्तार से जान भी लीजिएगा। सिंपल सा यह है फ्रेंड्स कि लोग ये जन भागीदारी की बात करता है। कार्बन क्रेडिट एक अलग से टॉपिक है, इस पर हम लोगों ने ऑनलाइन लेक्चर्स उपलब्ध कराया हुआ है और मैंने बहुत डिटेल में उसके बारे में समझाया कि बेसिकली कार्बन क्रेडिट क्या है। कार्बन क्रेडिट बहुत सिंपल सी चीज है और वो ये है कि जैसे आपको इतना कार्बन उत्सर्जित करने का अधिकार दिया गया है, लेकिन अगर आप उससे ज्यादा उत्सर्जित कर रहे हैं तो अब आप क्या करेंगे? तो आप, आप दूसरे ऐसे व्यक्ति से या कंपनी से कार्बन खरीदेंगे कि वह अपने निर्धारित लक्ष्य से कम उत्सर्जित कर रहा है और उसके बदले में उसको पैसा देंगे। यहां जो संबंध है कार्बन क्रेडिट प्रोग्राम का लोगों से है, यानी कि लोग इस तरह के काम करेंगे, इस तरह की एक्टिविटीज करेंगे जिससे कार्बन अवशोषित होता हो। जैसे मान लीजिए कि पेड़ लगाना, अगर आप पेड़ लगाते हैं तो उससे कार्बन अवशोषित होगा। आप जानते हैं कि जो पेड़ हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करते हैं। अभी भी आप पेड़ लगा रहे हैं, कोई बात नहीं, आप लगाते रहिए, आपकी अपनी पसंदगी है। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि अगर आप पेड़ लगाते हैं, अभी दो क्षेत्रों में किया गया है, पेड़ लगाने में और जल संरक्षण में, टोटल आठ तरह की गतिविधियां इसमें रखी गई हैं और जो अभी लॉन्च किया गया है वो पेड़ लगाने में और जल संरक्षण में। तो बाकायदे एक प्लेटफॉर्म होगा, उस प्लेटफॉर्म पर आप कहेंगे कि मैंने इतने पेड़ लगाए, आपने पेड़ लगा दिया, आप मान लीजिए कि सौ पेड़ आपने लगा दिए। इसके बाद बाकायदे एक एजेंसी होगी, वो एजेंसी जांच करेगी कि भाई आपने जो पेड़ के लिए दावा किया है वो आपने लगाए हैं या नहीं लगाए हैं। और जब देखा गया कि भाई हाँ पेड़ लग गए हैं और इतने बड़े हो गए हैं, जो भी उनका अपना सिस्टम होगा, तो उसके बदले में आपको कार्बन क्रेडिट दे दिया जाएगा। यानी कि आपने जो ये सौ पेड़ लगाए हैं, ये सौ पेड़ इतने कार्बन का शोषण करेंगे, अवशोषित करेंगे। मतलब आपके खाते में ये क्रेडिट हो गया। क्रेडिट का मतलब यही हुआ ना कि आपके खाते में वो जमा हो गया।
अब आप जितनी भी यूनिट आपके खाते में जमा है, आप इन्हें बेच सकते हैं मार्केट में, और उसके लिए भी प्लेटफॉर्म है और लोग खरीदने वाले मिल जाएंगे। तो जो व्यक्ति हैं, जो संस्थाएं हैं, जो विभाग हैं, वो इस तरीके से बाकायदे अपनी ऐसी एक्टिविटीज के जरिए जो कार्बन को अवशोषित करती हों, या यूं कह लीजिए कि कार्बन के उत्पन्न होने की स्थिति को कम करती हों, बाकायदे अपना रजिस्ट्रेशन करा सकती हैं। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद वो अपने इस काम का क्रेडिट ले सकती हैं। इस प्रोग्राम को प्रधानमंत्री जी ने विश्व मंच पर प्रस्तुत किया है। दोस्तों, अब लास्ट है कि हमने एक तथ्य को अस्वीकार भी किया है, और अस्वीकार क्या है? हमने इस पर साइन करने से मना कर दिया है। और वो प्रस्ताव ये था कि सन 2030 तक हम अपनी जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसके उत्पादन को 3 गुना कर देंगे। ठीक है, चलिए वो तो कोई बात नहीं, लेकिन इसके साथ ही साथ जो कोयले पर आधारित जो हम एनर्जी जनरेट कर रहे हैं उसको चरणबद्ध तरीके से हम खत्म कर देंगे। भारत के लिए आप जानते हैं कि कोयले पर आधारित एनर्जी को यानी कि थर्मल पावर को खत्म करना संभव नहीं है, क्योंकि हम जो टोटल एनर्जी अभी पैदा कर रहे हैं, फिर से एक बहुत इंपॉर्टेंट आंकड़ा है जो आपको मालूम होना चाहिए, उसका 43% हम रिन्यूएबल एनर्जी से उत्पादित कर रहे हैं। रिन्यूएबल एनर्जी हमारे पास है, और जो रिमेनिंग पूरा का पूरा है उसका लगभग 70% हम कोल से उत्पादित करते हैं। तो अगर हम कोल को खत्म करने की बात करेंगे तो हमारे लिए ऊर्जा का बहुत जबरदस्त संकट पैदा हो जाएगा। इसीलिए इस प्रस्ताव पर हस्ताक्षर करने से भारत ने इनकार कर दिया है। तो दोस्तों, ये कुछ बातें मैंने आपके सामने रखी हैं जो COP28 में अब तक भारत की भूमिका से हमारे सामने स्पष्ट होती हैं। दोस्तों, अब अंत में छोटा सा एक होमवर्क, और वो होमवर्क ये है, ये एक चक्रवाती तूफान आ गया है और चक्रवाती तूफान इसका नाम है मिचोंग और ये बंगाल की खाड़ी में उठा है। तो छोटा सा होमवर्क ये है कि अगर बंगाल की खाड़ी में वो तूफान उठा है तो इससे कौन से राज्य प्रभावित होंगे, बस इस पर थोड़ा सा विचार कर लीजिएगा। इसी बहाने थोड़ा सा दिमाग चलेगा, नक्शे के सामने आप खड़े होंगे। तो दोस्तों, मुख्य विषय के बारे में बस इतना ही। इसी के साथ ही दोस्तों, आज के इस डेली ऑडियो लेक्चर को अब यहीं समाप्त करता हूं। नमस्कार।